स्वागत है आप सबका फिर से बहुत दिनों के बाद कविताएं और बहुत कुछ चैनल पे। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। आज हम लोग चर्चा करेंगे वर्णमाला की। ये जो वर्णमाला है हिंदी में बहुत से पति प्रतियोगिता परीक्षा में है, चाहे वो एसएससी हो, चाहे वो TGT का हो, किसी भी स्टेट TGT का हो, केंद्रीय केवीसी का, PRT, TGT, इन सब में इन वर्णमाला से भर भर के प्रश्न पूछे गए हैं। तो चलिए आज हम लोग वर्णमाला को, जो कि बचपन की बात है, लेकिन हम लोग उसको थोड़ा सा डिटेल्स में, हम्म, थोड़ी सी, थोड़े क्या कहेंगे, थोड़ी व्याख्या के साथ, हाँ, हर पॉइंट को हम लोग जानेंगे कि वर्णमाला के भेद क्या क्या है, क्या क्या उनके उच्चारण की क्या क्या नियम हैं, किस जगह से उच्चारण होते हैं, उच्चारण का विभाग, उच्चारण का विभाग और वर्णमाला का भेद, इन सब को हम लोग जानेंगे एकदम सुंदर तरीके से। इस तरह से कि आप भूलो नहीं, इस तरह से समझेंगे कि आप बाद में भूल ना जाओ इस चीज़ को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं वर्णमाला, वर्णमाला पहले हम लोग इसकी परिभाषा जान ले लेंगे। वर्णमाला किसे कहते हैं? ये जो शब्द है वर्णमाला, तो सबसे पहले वर्णमाला जानेंगे जानेंगे, लेकिन सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं वर्ण किसे कहते हैं। वर्ण, अच्छा ये जो वर्ण शब्द है इसका मतलब क्या है, इसका अर्थ क्या है? एक वर्ण शब्द का कई अर्थ होता है। वर्ण शब्द का एक अर्थ ये भी होता है कि रंग, आपको पर्यायवाची शब्द में मिल जाएंगे। वर्ण का एक अर्थ होता है रंग, वर्ण का एक, एक अर्थ होता है जाति, और वर्ण का एक अर्थ ये भी होता है साउंड, ध्वनि। अब ये कैसे? जैसे भाषा, भाषा किससे बनता है? जब व्यक्ति या लोग, जब लोग सबसे पहले बोलना शुरू किए थे, सबसे हम लोग भाषा का उत्पत्ति सबसे पहले मौखिक रूप में होती है, उसके बाद भाषा धीरे धीरे लिखित रूप में अपना रूप प्रदर्शित करने के लिए या हम अपनी सुविधा के लिए लिखित रूप आविष्कार करते हैं। तो भाषा जब मौखिक रूप में था तब भाषा क्या था? जो मैं आप लोगों के साथ बातें कर रहा हूँ तो ये क्या है? ये एक तरह से साउंड है, आवाज़ है। आवाज़ जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं ध्वनि। तो ये ध्वनि है। तो वर्ण भी एक ध्वनि है। ध्वनि का सबसे न्यूनतम रूप को वर्ण कहा जाता है। अच्छा, वर्ण ध्वनि के न्यूनतम रूप को कहा जाता है, यानी कि वर्ण एक्चुअली देखा जाए तो क्या है, एक साउंड है। तो मैंने बताया कि जैसे वर्ण का अलग अलग शब्द का, वर्ण शब्द का अलग अलग कई अर्थ है, लेकिन यहाँ पर जब हम वर्णमाला कहते हैं तो वर्ण का अर्थ है साउंड।
Not not sound, actually the little bit part of sound. So the little bit part of the sound माने ध्वनि का सबसे न्यूनतम पार्ट। लेकिन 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 ध्वनि और वर्ण में अंतर है। ध्वनि साउंड को कहते हैं, किसी भी शब्द, साउंड को शब्द भी कहते हैं। साउंड को क्या कहते हैं? शब्द भी कहते हैं। जैसे कि आप लोग जानते हैं, शब्द है वाक्य का, वाक्य का, वाक्य का भाग है शब्द। बहुत सारे शब्द मिलके जब हम अपनी बातों को पूरा करते हैं तो उनको कहते हैं वाक्य। तो यानी कि वाक्य किससे बनते हैं? शब्द से। और शब्द माने वर्ड। तो जो शब्द है, शब्द कई ध्वनियों से मिलकर बनते हैं। माने शब्द का छोटा रूप हो गया ध्वनि। वाक्य का, वाक्य बनते हैं किससे? शब्द से। और शब्द बनते हैं ध्वनि से। अब हम लोग तो ये भी कहते हैं कि शब्द बनते हैं वर्ण से। तो ध्वनि और वर्ण में यही अंतर है कि ध्वनि हो गया सुनने में जो छोटा छोटा अंश है उसको कहते हैं ध्वनि। शब्द का जो छोटा छोटा अंश है उसको कहेंगे ध्वनि। अच्छा, एक उदाहरण देते हैं तो ध्वनि और वर्ण में हम लोग अंतर करेंगे। जैसे आपका सीधा सा उदाहरण देते हैं, कमल। तो ये जो कमल है जिसका अर्थ होता है कमल फूल, माने जिसको कहते हैं, क्या कहते हैं दूसरे लोटस इंग्लिश में। सो कमल फूल, ये जब हम लोग कहते हैं कमल, एक्चुअल में ये क्या है? ये एक शब्द है, एक वर्ड भी है और एक आवाज भी है। जैसे हम लोग कहते हैं कमल, तो एक ध्वनि सुनाई पड़ती है हमें। तो इसको अगर तोड़ेंगे तो तोड़ने से हमें छोटा छोटा तीन ध्वनियां मिलेंगी, क म ल, कमल। संस्कृत में कहे तो कमल। तो कमल, तो ये ये जो ध्वनि का अलग अलग पार्ट है, क म ल, इनको कहा जाता है ध्वनि। पूरे कमल को कहा जाता है क्या? शब्द। और जब अलग अलग उसको टुकड़ा टुकड़ा कर देते हैं सुनने में, सुनने में माने आपको जो सुनाई पड़ रहा है क म ल, ये जो आपको सुनाई पड़ रहा है, फिर तीनों मिलकर बना कमल, या संस्कृत में बोले तो कमल। तो कमल ये जो आपको सुनाई पड़ा ये है ध्वनि, कमला ये है शब्द, और क म ल ये हो, हो गया ध्वनि। अब ध्वनि को, ध्वनि को कुछ चिन्ह के माध्यम से, यहाँ पर बोर्ड पे लिखा हुआ है, आप लिख लिखावट देख के आपको पता चल रहा है कि ये लिखा हुआ है कमल, क्योंकि आपको पता है इस ऐसे हम लोग एक साइन बना दिए कि ऐसे लिखेंगे तो इसको क पढ़ो, ऐसे। अब मैंने ऐसे कर दिया, ये क्या है बताओ, बताइए ये क्या है? पता नहीं, क्योंकि इस साइन का हमें मतलब नहीं पता। इस साइन का हमें मतलब पता है कि ऐसा साइन, साइन होगा, चिन्ह होगा, तो हमें इसको क पढ़ना है। तो ये हमें सिखाया गया, यानी कि चिन्हों का एक नाम दिया गया।
तो जब हम अपनी ध्वनियों को किसी चिन्ह के रूप में प्रदर्शित करते हैं तो उन चिन्हों को हम लोग क्या कहते हैं? उन चिन्हों को हम लोग कहते हैं ध्वनि चिन्ह या ध्वनि लिपि, और उन्हीं को कहा जाता है वर्ण। यानी कि ध्वनि को प्रदर्शित करने के लिए जो चिन्ह लिपियों का प्रयोग किया जाता है उन्हीं को कहा जाता है वर्ण। तो ये हम लोग समझ गए कि शब्द ध्वनि से मिलकर बना है और ध्वनि को प्रदर्शित करने के लिए, ध्वनि को प्रदर्शित करने के लिए जिन लिपि चिन्हों का प्रयोग किया जाता है उन्हें कहा जाता है, कहाँ गया मेरा डस्टर, दीजिए तो, सॉरी। तो अब समझ रहे हैं ना आप, आप लोग समझ रहे हैं?
हाँ समझ रहे हैं।
हम्म। तो ध्वनि को प्रदर्शित करने के लिए दिल, जिन लिपि चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, लिपि चिन्ह, लिपि चिन्ह, लिपि चिन्ह माने जो हम लोग लिखने का तरीका। तो जिन ध्वनि को प्रदर्शित करने के लिए जिन लिपि चिन्हों का प्रयोग किया जाता है उन्हें वर्ण कहा जाता है। उन्हें क्या कहा जाता है? वर्ण। सो वर्ण हम लोग समझ गए, माने जो भी हमारी वर्णमाला में बचपन में हम लोग पढ़ते अ आ, हर्ष ई, दीर्घ ई, हर्ष उ, दीर्घ उ, री, ए ऐ, ओ औ, अंग अ, क ख ग घ ङ च छ ज झ, जो भी हम लोग पढ़ते हैं ये सारे जो है एक साउंड ही तो है, और इसको प्रदर्शित करने के लिए एक चिन्ह है, तो इसलिए हम लोग कहेंगे इसको वर्ण। जब हम लोग पढ़ेंगे तो ये वर्ण है, अ क्या है वर्ण है, आ क्या है वर्ण है, छोटी क्या है वर्ण है, बड़ी क्या है वर्ण है, अ आ छोटी बड़ी, तो इस प्रकार से हम लोग पढ़ते हैं। तो वो है वर्ण। जब लिखा हुआ है, जैसे बोर्ड में लिखा हुआ है या किताब में लिखा हुआ है, बचपन में हम लोग पढ़ते हैं, तो ये क्या है, ये हो गया वर्ण। ये सारे कहते हैं इनको वर्ण। तो ये सब क्या है वर्ण। तो ये समझ गए हम लोग वर्ण। अब आप हम लोग समझते हैं वर्णमाला। तो वर्णमाला किसे कहते हैं, जैसा कि लिखा हुआ है ऊपर वर्णमाला। जैसे फूल, एक होता है फूल और एक होता है माला। सारे फूल जब व्यवस्थित रूप से सज जाते हैं तो वो माला का निर्माण करती है। ठीक उसी तरह सारे वर्ण जब एक व्यवस्थित रूप से, ऐसे नहीं कि जैसे मैं ले मैंने चार वर्ण लिखा था अ आ हर्ष दीर्घ, तो उस क्या उसको वर्णमाला बोलेंगे? नहीं नहीं नहीं। तो जब सारे वर्ण एक व्यवस्थित रूप से, जैसा कि हम लोग बचपन में पढ़ते हैं, अ के बाद आई ना आता है, अगर अ के बाद में क लिख दिए, अ क ख, फिर लिख दिया प, फिर लिख दिया फ, तो ये ये भी तो यहाँ पर भी बहुत सारे वर्ण है ना, है कि नहीं? लेकिन क्या इसको वर्णमाला बोलेंगे सर जी? क्या इसको वर्णमाला बोलेंगे?
नहीं।
नहीं बोल सकते, क्योंकि ये वर्ण का व्यवस्थित क्रम नहीं है। तो वर्ण के व्यवस्थित क्रम माने सजावट के साथ, नियम के साथ, किस वर्ण को किसके पास रखना है, इस नियम के साथ सारे वर्णों को जब वर्ण वर्णों को जब हम लोग लिखते हैं तो उन वर्ण की समष्टि को हम लोग कहते हैं वर्णमाला। यानी अ से लेकर स्र तक, अ से लेकर स्र तक जितने भी वर्ण हैं जब एक साथ आपको देखने को मिलेंगे तो उसको कहा जाता है वर्णमाला। तो वर्णमाला का किसको परिभाषा क्या हो गया? वर्ण के हाँ जाता है, वर्ण के व्यवस्थित क्रम को वर्णमाला कहा जाता है, या फिर ऐसे भी कह सकते हैं कि वर्ण के कुल व्यवस्थित क्रम को वर्णमाला कहते हैं। तो आशा करता हूं कि वर्णमाला आपको समझ में आ गया। अब हम लोग वर्ण की भेद को समझते हैं, वर्ण के भेद, वर्ण के प्रकार। तो चलिए वर्ण की प्रकार की ओर चलते हैं। वर्ण जो है दो प्रकार के होते हैं, क्या क्या? स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन बड़ी बात आगे है। तो चलिए, हम लोग को पता है कि स्वर वर्ण दो भेद, वर्ण के दो भेद, कितने भेद? दो भेद या दो प्रकार, दो भेद या प्रकार। मूल वर्ण के मूल भेद कितने? दो भेद, स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण। ये तो हम लोग बचपन से पढ़े आ रहे हैं, हमें हमारी हिंदी के टीचर हमें पढ़ाते हैं कि ये बेटा स्वर वर्ण और ये वर्ण व्यंजन वर्ण। स्वर वर्ण माने जो स्वतंत्र रूप से उच्चारित हो उसे स्वर वर्ण कहते हैं, जैसे अ, आ, हर्षई, दीर्घई। अच्छा, हम लोग हर्षई दीर्घई बोलते हैं, क्यों? क्योंकि हम लोग बंगाली है। बंगाली में हम नियम ही है कि छोटी ई नहीं बोले बोला जाएगा, छोटी ई नहीं कहते हम लोग, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, ऐसा नहीं। हम लोग कहेंगे हर्ष ई दीर्घ ई, हर्ष ऊ दीर्घ ऊ। और ये हमारे लिए आगे जाकर ये फायदे फायदेमंद है, ये हम लोग डिस्कस करेंगे। तो जो स्वतंत्र रूप से उच्चारित होते हैं उसको कहते हैं स्वर वर्ण, जैसे अ, आ, हर्ष ई, दीर्घ ई, हर्ष उ, दीर्घ उ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अ। अंग अह भी कभी कभी हम लोग जब बचपन में पढ़ते हैं तो उसको स्वर वर्ण में गिना जाता है। आगे जाके हम लोग कहेंगे क्यों अंग आ स्वर वर्ण नहीं है। और फिर व्यंजन वर्ण, व्यंजन वर्ण माने जो जिनको उच्चारण करने के लिए स्वर वर्ण की सहायता ली जाती है। जैसे क, आप ऐसे क बोलिएगा तो क जैसे ही बोलिएगा तो क, क इतना ही क है, उसके बाद वाला नहीं, क, खाली इतना ही क है। लेकिन इतना बोलने से जैसे अपनी जो बोलने का ढंग है वो सही से प्रदर्शित नहीं हो रहा है। तो इसलिए अगर हम लोग इसको कहेंगे क, तो ये जैसे हम लोग अच्छी तरह से हाँ माने बोले बोलने की कोशिश करेंगे तो अ को जोड़ना पड़ेगा। हाँ, तो ये है क और ये है अ, मिलके बना क। इस तरह से ख, या फिर आप आकार जोड़ी जोड़ी जोड़ दीजिएगा तो का बन जाएगा। तो जिस वर्ण को उच्चारण करने के लिए स्वर वर्ण की सहायता चाहिए, बिना सहायता के वो ठीक से उच्चारित नहीं होगा। बिना सहायता से आप उसका उच्चारण नहीं कर पाइएगा, आप बोल नहीं पाइएगा बिना सहायता से स्वर की, उनको कहा जाता है व्यंजन वर्ण। तो आप लोग, आपको लोगों को पता है कि व्यंजन वर्ण। अब टोटल कितने वर्णमाला, वर्णमाला में वर्णों की संख्या टोटल कितनी है पहले ये जान लेते हैं। वर्णमाला में वर्णों की टोटल संख्या है बावन। कितने हैं? बावन। अच्छा, बावन कैसे है इसको भी हम लोग जानेंगे किस प्रकार ये बावन है टोटल। तो ये बावन वर्णमाला क्योंकि अक्ष, छ, त्र, ज्ञ और स्र, इन चारों को भी जोड़ा गया है। यद्यपि देखा जाए तो क्ष, त्र, ज्ञ और स्र ये चार जो है क्या है, एक प्रकार से देखा जाए तो ये चार संयुक्त वर्ण है, संयुक्त वर्ण, संयुक्त व्यंजन वर्ण। फिर भी इनको चूंकि इनका एक अलग रूप है, भिन्न रूप है और वो हिंदी में प्रयोग होता है, इसलिए इसको वर्ण में, वर्णमाला में सजा रखा गया है। हाँ, तो इसीलिए टोटल वर्ण जो है उनकी संख्या हो गया बावन, ये याद रखिए। और बांग्ला भाषा में भी टोटल वर्ण की संख्या बावन होती है। तो, तो इसको हम लोग याद रखेंगे और आगे हम लोग देखेंगे स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण में क्या क्या भेद है, उसकी उच्चारण की विधियां क्या क्या है, ये सारा चीज हम लोग देखेंगे। तो चलिए देखते हैं, शुरू करते हैं। स्वर वर्ण व्यंजन वर्ण, आशा करता हूं कि आप लोग समझ में आप लोगों को आ गया। कोई भी परिभाषा देगा परीक्षा में, कभी भी परीक्षा भी पूछ, परिभाषा भी पूछ लिया, लिया जाता है कि स्वर वर्ण किसे कहते हैं। हाँ, तो वह वर्ण जो स्वतंत्र रूप से उच्चारित हो उसे स्वर वर्ण कहते हैं। व्यंजन वर्ण किसे कहते हैं? वह वर्ण जो जिनकी उच्चारण के लिए स्वर वर्ण की सहायता ली जाती है उसे व्यंजन वर्ण कहते हैं। तो जैसे, तो इस प्रकार से कभी भी पूछ लिया जाता है। तो चलिए अब हम लोग स्वर वर्ण को विस्तारित रूप से अध्ययन करते हैं, सिर्फ स्वर वर्ण के विभेद को अध्ययन करते हैं। तो सबसे पहले स्वर वर्ण, इनकी संख्या कितनी है, पहले हम, हम लोग इसकी संख्या जान लेते हैं। स्वर वर्ण की टोटल संख्या बताइए कितनी है। स्वर वर्ण की संख्या, तो स्वर वर्ण जो कि बचपन में हम लोग पढ़ते हैं, अ, आ, छोटी, बड़ी, छोटा उ, बड़ा उ, पता नहीं छोटा या छोटी, मैं बंगाली हूँ तो वो उसमें वो लिंग में हमारी थोड़ा गलती हो जाएंगी, थोड़ी गलती हो जाती है, तो उसको आप कंसिडर मत कीजिए, उसको आप छोड़ दीजिए। सो इसलिए हम लोग हर्ष बोलते हैं। सो अ, आ, हर्षई, दीर्घई, हर्षु, दीर्घउ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अ। तो हम लोग पढ़ते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह ठो स्वर वर्ण पढ़ते हैं।
तेरह स्वर वर्ण हम लोग बचपन में पढ़ते हैं, परंतु अंग और अह इन दोनों को स्वर वर्ण की श्रेणी में नहीं रखा जाता। याद रखिएगा, अंग और अह इन दोनों को स्वर वर्ण में नहीं रखा जाता है। अंग और अह ये बेचारे तो ऐसे वर्ण है जिन्होंने, जिनको ना स्वर वर्ण रखना चाहता है ना व्यंजन वर्ण। बोलिए तो, इनको ना स्वर वर्ण रखना चाहते हैं ना व्यंजन वर्ण। कह रहे स्वर वर्ण कह रहे कि नहीं तुम मेरे दल का नहीं हो, और व्यंजन वर्ण कहते हैं आप मेरे दल का नहीं है। तो इन दोनों को क्या किया जाए? अब इन दोनों को बेचारों को जैसे बांग्ला बांग्ला भाषा में पढ़ते हैं तो इन दोनों को हम लोग व्यंजन वर्ण में गिन लेते हैं, गिन लेते हैं। लेकिन हाँ, हाँ, एक्चुअल में देखा जाए ये व्यंजन वर्ण भी नहीं है। क्यों नहीं है? क्या पढ़ाएंगे क्यों नहीं है पता नहीं। चलिए इसके बारे में डिटेल्स में बात करते हैं, क्यों ये स्वर वर्ण नहीं है। स्वर वर्ण का क्या नियम है? स्वर वर्ण का नियम है जो स्वतंत्र रूप से उच्चारित हो उसे स्वर वर्ण कहते हैं। अगर आप अंग कहिएगा, अंग, तो बिना अ की सहायता से आप अंग कह सकते हैं क्या? कह सकते हैं? ये अंग माने ये अनुस्वार। अब इसको उच्चारण कीजिए तो किसी वर्ण के सहायता बिना कर सकते हैं आप? नहीं कर सकते। आप जिस प्रकार जैसे ही अंग बोलना चाहिए, अच्छा अंग नहीं बोलेंगे तो कंग बोलिएगा, क, क में रहेगा तो बोलिएगा ना, तो कंग जब बोलिएगा तो क की सहायता सहायता के बिना आप बोल सकते हैं। अब क की सहायता नहीं ली जाए तो अ की सहायता लेना पड़ेगा। तो ये अ में अंग है, तो इसलिए अ में जब अनुस्वार देते, इसको अनुस्वार भी कहते हैं, अनुस्वार, तो जब अ में अनुस्वार देते हैं तो वो बन जाता है अंग। तो बिना स्वर वर्ण की सहायता से अनुस्वार का उच्चारण नहीं हो सकता। और इसको कहते हैं विसर्ग। इसको क्या कहते हैं? विसर्ग। अनुस्वार और विसर्ग बंगालियों को तो पता ही होगा, हम लोग तो बचपन में पढ़ते हैं अनुस्वार विसर्ग, अलग से पढ़ने की अवस्था है नहीं। हाँ, बंगालियों को तो अनुस्वार विसर्ग में कोई चिंता नहीं होगा। अनुस्वार और विसर्ग, सो ये जो अनुस्वार और विसर्ग विसर्ग है, इन दोनों का उच्चारण बिना वर्ण की सहायता से, जैसे अह, इसको क्या कहते हैं? अह, अह या अह, अह या अह, अह या अह जो कहते हैं, ये अ के से बिना इसका उच्चारण होगा क्या? नहीं ना। तो क्यों इसको स्वर वर्ण बोलेंगे? इसलिए आप इसको स्वर वर्ण नहीं बोल सकते। तो चूंकि ये स्वर वर्ण की सहायता से उच्चारित हो रही है तो इसको स्वर वर्ण तो बोल नहीं सकते। तो जो वर्ण स्वर वर्ण की सहायता से उच्चारित होता है उसको तो व्यंजन वर्ण कहा जाता है। तो इन दोनों को व्यंजन वर्ण में रखना चाहिए। अब देखिए व्यंजन वर्ण में भी इसको नहीं रखा जाता, क्यों? क्योंकि ये व्यंजन, जैसे ये ख व्यंजन हो गया, जब हम लोग अनुस्वार लगाते हैं तो खंग होता है, माने खंग, माने ख जो है स्वतंत्र रूप से उच्चारित नहीं हो सकता, लेकिन ख जो है अनुस्वार की सहायता से उच्चारित हो सकता है। व्यंजन वर्ण किसे कहते हैं? वह वर्ण जो स्वर वर्ण की सहायता से उच्चारित हो। चूंकि अनुस्वार और विसर्ग माने ये वाला बिंदी, एक बिंदी और दो बिंदी, तो ये एक बिंदी और दो बिंदी व्यंजन दूसरे व्यंजन वर्ण को उच्चारण होने में सहायता करता है। खंग, गंग, पंग, चंग, तो च को चंग होने में किसने सहायता किया? ये अनुस्वार। प को पंग होने में पम, जैसे आपका हो गया बंदर, बन, तो ये ब को बन होने में किसने सहायता किया? ये ब को बन होने में सहायता किया अनुस्वार। तो चूंकि ये व्यंजन वर्ण को उच्चारण करने में सहायता कर रहा है तो इसको हम लोग क्या कहेंगे? व्यंजन तो नहीं कर सकते। जो व्यंजन को उच्चारण होने, होने में सहायता कर रहा है तो वो तो स्वर होना चाहिए। माने देखिए, जब अनुस्वार, जैसे हम लोग विसर्ग, हम लोग कहते हैं अतः, ये तो आप पढ़े होंगे अतः, तो ये त के बाद जो ह उच्चारण हुआ, त तो व्यंजन वर्ण है, और त को उच्चारण करने में कौन सहायता किया? ये विसर्ग। तो विसर्ग अब क्या हो गया? स्वर वर्ण हो गया ना, कि जो व्यंजन वर्ण को उच्चारण होने में सहायता करे वो उसको तो स्वर वर्ण कहा जाता है। तो जब अनुस्वार विसर्ग व्यंजन वर्ण के साथ जाते हैं तो उसका व्यवहार स्वर की तरह होती है, और जब वह क्या होता है, जब वह स्वर वर्ण के साथ होता है तो उसका व्यवहार व्यंजन की तरह होती है। तो इसीलिए उनको ना अनुस्वार में रखा गया, ना विसर्ग में, सॉरी ना, इसीलिए अनुस्वार और विसर्ग को, अनुस्वार और विसर्ग को ना स्वर वर्ण में रखा जाता है ना व्यंजन वर्ण में। इनको कहा जाता है अयोगवाह, याद रखिएगा, इनको क्या कहा जाता है? अयोगवाह। इसलिए अनुस्वार और विसर्ग इन दोनों को कहा जाता है अयोग बाहा, अयोग बाहा कहा जाता है इनको, अयोग बाहा। बिना योग के जो उच्चारित ना हो उसे कहते हैं अयोग बाहा। योग माने योग, माने योग होना, जोड़ना। तो बिना योग के जो उच्चारित नहीं हो सकता, माने खुद खुद ब खुद जो जिसका उच्चारण होने की क्षमता नहीं है, किसी ना किसी के साथ, कभी स्वर के साथ जोड़ेगा तो कभी व्यंजन के साथ जोड़ेगा, तो जो बिना योग के उच्चारित ना हो उसको कहा जाता है अयोगवाहा। तो अंग और अह को कहा जाता है अयोगवाहा। ये प्रश्न काफी बार, कई बार आ चुका है किसी विभिन्न तरह की प्रतियोगिता परीक्षा में कि अयोगवाहा किसे कहते हैं, तो अंग अह। तो इस बारे में हम लोग क्लियर हो गए अयोगवाहा। अब पढ़ते हैं स्वर वर्ण। तो स्वर वर्ण अगर अंग अह को छोड़ दे तेरह में से, तो स्वर वर्ण की संख्या कितनी बची? ग्यारह। तो स्वर वर्ण की कुल संख्या जो है वो है ग्यारह, और अंग अह जो है वो अयोगवाहा है, इसको आप लिख लीजिएगा। अच्छा एक बात, मैं स्क्रीनशॉट के बारे में नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मैं बोर्ड में लिखता जा रहा हूँ। आपको जो नोट्स, जो चीज़ आपको बहुत लगे कि नहीं ये मैं मुझे नोट करना है, वो आप अपनी डायरी में नोट कर लीजिए, वरना मैं कहता हूँ कि नोट उसी को वही लोग करते हैं जो बाद में भूल सकते हैं। इस तरह से क्लास कीजिए ताकि आपको नोट करना ही ना पड़े। ध्यान लगा के क्लास कीजिएगा तो नोट करना ही नहीं पड़ेगा, मैं ये आपको दावे के साथ कह सकता हूँ। स्वर वर्ण की टोटल संख्या हो गया ग्यारह। अब स्वर वर्ण को दो मूल भागों में विभाजित किया जाता है, एक ह्रस्व, ह्रस्व, ह में रफला, ह्रस्व, ह्रस्व, एक कहते हैं दीर्घ, हर्ष स्वर और दीर्घ स्वर। बंगालियों को तो पहले से पता होगा हर्ष स्वर दीर्घ दीर्घ स्वर, क्योंकि हम लोग बचपन से, आप लोग नहीं जानते जो हिंदी भाषी है, हम लोग बचपन से अ आ को ऐसे पढ़ते हैं, अ आ हर्ष ई दीर्घ ई, माने दो जो ई है हमें पहले से पता है बचपन से एकदम कि ये ई और ये ई में अंतर है। इनको कहा जाता है हर्ष ई, इनको कहते हैं दीर्घ ई। हम लोग पढ़ते ही ऐसे, हम लोग कभी नहीं पढ़ते छोटी ई बड़ी। तो और इसको हम लोग पढ़ते हैं हर्ष उ, इसको पढ़ते हैं दीर्घ उ। री भी दो तरह का था पहले संस्कृत व्याकरण में, इसको कहते हैं हर्ष री और इसको कहते हैं दीर्घ री, यहाँ दो ठो। फिर ली, ली भी था, लिरी, हर्ष ली दीर्घ ली, लेकिन वो अभी प्रयोग में नहीं है। तो री भी दो प्रकार, अभी दीर्घ री भी प्रयोग में नहीं है। तो हर्ष और दीर्घ का क्या क्या माने इसमें क्या अंतर है? हर्ष शब्द का अर्थ होता है हर्ष, हर्ष माने छोटी, आप लोग सही कर रहे हैं, छोटी और बड़ी सही कर रहे हैं। तो हर्ष माने छोटी, जिसको उच्चारण करने में समय कम लगे, माने छोटा समय लगे, उनको कहते हैं हर्ष स्वर। और जिनको उच्चारण करने में थोड़ा सा थोड़ा सा अधिक समय लगे उनको कहते हैं दीर्घ स्वर। अच्छा, मेरा हिंदी बोलने में थोड़ी अगर परेशानी होती है तो उस पर आप लोग उस पर आप लोग कंसिडर मत करें, उसका उस पर आप विचार मत कीजिए, क्योंकि मैं मूलतः बंगाली हूँ, तो इसलिए हम हमारी हिंदी में, हम लोगों की हिंदी में थोड़ा बहुत इधर उधर होता है, और चलिए होने दीजिए। हाँ, तो हर्ष स्वर, दीर्घ स्वर, तो हर्ष माने छोटा, जिसको समय लगे कम, जिसको उच्चारण करने में, जैसे अ उच्चारण करने में जिसको हर्ष समय लगे माने कम समय लगे, और दीर्घ समय लगे माने अधिक समय लगे, दीर्घ। हम्म तो हर्ष समय लगे, हर्ष माने कम, तो अ छोटी ई, छोटा उ, अ ई उ री, ये चार वर्ण जो है ये हर्ष में आता है, अ ई उ री, ये हर्ष में आता है। दीर्घ में कौन आता है? दीर्घ में चार वर्ण हो गया जिनमें टाइम ज्यादा लगता है, समय ज्यादा लगता है उच्चारण करने में। जैसे आ, थोड़ा आ बोलिएगा तो समय ज्यादा लग रहा है ना, अ आ अ आ, तो ई जब दीर्घ का लग जाता है तो थोड़ा सा अधिक समय हमें टालना पड़ता है, माने उससे एक मात्रा ज्यादा, इसको कहते हैं एक मात्रा। ऐसे भी प्रश्न आता है, वह वर्ण, वह स्वर वर्ण जिसके उच्चारण में एक मात्रा का समय लगता है उसे क्या कहते हैं? उसे हर्ष स्वर कहते हैं। एक मात्रा में उच्चारण का समय लगेगा तो उसे हर्ष समय को, वर्ण के उच्चारण की समय विधि को क्या कहते हैं? मात्रा कहते हैं। याद रखिएगा ये चीज।
मात्रा माने क्या? उच्चारण समय, उच्चारण अवधि। उच्चारण अवधि को मात्रा कहा जाता है। मात्रा, एक मात्रा माने एक इकाई की समय, एक इकाई की समय, एक इकाई एकांक समय को मात्रा कहते हैं। उच्चारण में किसी भी वर्ण के उच्चारण के सबसे छोटी समय को मात्रा कहते हैं, एक मात्रा। तो जिस स्वर के उच्चारण में एक मात्रा का समय लगे उसे ह्रस्व स्वर कहते हैं, और जिन स्वरों का उच्चारण में दो मात्रा का समय लगे माने इससे डबल, अ आ अ आ, माने अ का डबल समय लगता है आ का उच्चारण करने में। आ दीर्घई दीर्घ उ, हम लोग तो इसको दीर्घई दीर्घई बोलते हैं बंगाली, हम लोग बोलेंगे ही नहीं बड़ी छोटी बड़ी या बड़ा बड़ा उ, ऐसा नहीं बोलेंगे। आ दीर्घई दीर्घ उ, तो याद भी रख देता है कि ये दीर्घ माने दीर्घ स्वर होगा। ए ऐ ओ औ, आप भी ऐसा बोला कीजिए, आप भी अपने बच्चों को पहले से सिखाइए। क्या क्यों क्या जरूरी है छो, छोटी बड़ी सिखाने की, क्योंकि दीर्घ ह्रस्व सिखाइएगा तो फिर बाद में जाके उसको परेशानी नहीं होगी कौन सा ह्रस्व स्वर कौन सा दीर्घ स्वर, ये पहचानने में पहले से पहचाना हुआ है। सो आ दीर्घई दीर्घ उ ए ऐ ओ औ, तो ये इन एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात और चार ग्यारह, तो ये हो गया ह्रस्व स्वर दीर्घ स्वर। अब हम लोग उच्चारण स्थान को जान लेंगे। आज हम लोग केवल स्वर वर्ण के उच्चारण स्थान को जानेंगे और इसके बाद व्यंजन वर्ण और उनके उच्चारण स्थान को, इनसे भी प्रश्न पूछा जाता है। आपने सुना होगा कि कंठ वर्ण किसे कहते हैं, तालव्य वर्ण किसे कहते हैं, मूर्धन्य वर्ण किसे कहते हैं, हम्म उसके बाद ओष्ठ वर्ण किसे कहते हैं। तो इन सारे हम लोग जब वर्ण के उच्चारण करते हैं तो हाँ अलग अलग जगह से जब उच्चारित होती है वर्ण तो उनके अनुसार उच्चारण का स्थान होता है। उन स्थानों के आधार भी प्रश्न पूछा गया कि ओष्ठ वर्ण कौन सा है इनमें से, तालव्य वर्ण कौन सा है। तो चलिए इनको जान लेते हैं, ओष्ठ तालव्य ये सब क्या होता है इसको हम लोग जानेंगे। उच्चारण स्थान पढ़ेंगे किसका, स्वर वर्ण का, स्वर वर्ण। सो पहले हम लोग जान लेंगे वर्ण का उच्चारण स्थान जानेंगे स्वर वर्ण का। तो उससे पहले माने उच्चारण माने कहाँ से उच्चारण होता है, तो पहले हम लोग जान लेंगे कुछ चीज़ को कि क्या किसको कहते हैं। ये जो कंठ है, कंठ माने ये जो कंठ है अंदर जहाँ से हमारी सभी ध्वनियाँ निकलती है, तो सभी ध्वनियाँ निकलती तो सभी कंठ वर्ण होना चाहिए था, लेकिन नहीं, जिस जिस स्वर वर्ण को, जिस वर्ण को, अभी वर्ण को बोलते हैं, जिस वर्ण को उच्चारण करने में कंठ जो है ज़्यादा कंपन करे, माने जरूरत से ज़्यादा, जिस वर्ण के उच्चारण में माने दूसरे वर्ण की तुलना में वो अधिक कंपन करे कंठ, ये इसको कहते हैं कंठ। तो कंठ ये, ये जो कंपन है वो अधिक हो उसको कंठ कंठ ध्वनि कहते हैं या कंठ ध्वनि। तो कंठ ध्वनि कहेंगे उसको, जिनकी उच्चारण में कंठ का थोड़ा प्रेशर ज्यादा पड़ेगा। तो कंठ हो गया। अब तालव्य, तालव्य, अब तालव्य, अब ये शब्द बना है तालु से, किससे? तालु। तो तालु से बना है तालव्य। तो तालु क्या है?
तालु है हमारे दांत है ना, ये जो हिस्सा है दांत का, दांत जहां पर क्या कहते हैं उसको, गम, जहां पर गम के साथ दांत टिका हुआ है, वहां पर जब जीभा छूता है, जैसे हम लोग बोलेंगे त, त बोलिए, जीभा कहाँ छूता है? दांत के निकट, दांत के एकदम जड़ में त, तो उसको जब दांत के जड़ में जीभा छुएगा तो उस स्पर्श जगह को कहते हैं दंत्य। दंत्य तो उसको कहेंगे दंत। जो दांत के यहाँ जब जीभा छुएगा, स्पर्श करेगा, तो उसको कहेंगे दंत। और उससे थोड़ा ऊपर जो खुरदरी जगह है, कैसी जगह है? खुरदरी, दांत के थोड़ा सा ऊपर यही जगह, इसको कहेंगे तालू। इसको क्या कहेंगे? तालू। और उससे ऊपर चिकना जगह, जिसको ट ट ट ठ ड ढ ल न, इस, इसका उच्चारण जहां से आता है, उसको कहेंगे मूर्धा। उसको क्या कहेंगे? मूर्धा। याद रखिएगा, दंत से शुरू कीजिए, दांत के एकदम निकट ट ठ ड ढ न, ट ठ ड ढ न, ये जो है वो उसको कहेंगे दंत। उससे ऊपर जो खुरदरी जगह है, हम्म, च छ च च के घर के सारे वर्ण वहीं से उच्चारित होता है, च छ ज झ ञ, तो उसको कहेंगे मूर्धा। और उसके ऊपर टट्टू घोड़ा, चल चल, तो तो ट जहां से उच्चारण होता है उसको बोलेंगे हम लोग क्या? उसको बोलेंगे मूर्धा, उसको बोलेंगे मूर्धा। तो ये हो गया मूर्धा। और दंत तो आप समझ गए। ओष्ठ किसको कहेंगे? जब हमारे दोनों होंठ, होंठ को संस्कृत में ओष्ठ बोला जाता है, बंगला में भी ओष्ठ बोला जाता है। हम बंगालियों को हिंदी पढ़ने में कुछ उतनी परेशानी नहीं होती, बोलने में परेशानी होती है। तो ओष्ठ, तो ओष्ठ यानी कि दोनों होंठ जब आपस में टच करे, हम लोग बांग्ला में भी ओष्ठ कहते हैं इसको, हम्म, ठोट ओष्ठो, बांग्लाते बोली ओष्ठो। तो हम्म दो, जैसे प फ ब भ म, प का उच्चारण कीजिए, उसको आपको बिना होठ छुए, दोनों आपस में होठ नहीं छुए होगा नहीं, तो उसको कहेंगे ओष्ठ। तो कंठ माने जैसे क ख ग घ ङ, सा-, सारे कंठ में प्रेशर, प्रेशर पड़ रहा है, तो कंठ में अधिक प्रेशर पड़े तो कंठ। तो ये तालु, मूर्धा, ओष्ठ, दंत आप समझ गए। तो चलिए इसको स्वर्ण वर्ण में हम लोग इस, इसके भेद देखेंगे। तो स्वर वर्ण में जो भेद है, तो ये लिख लिख के रखेंगे क्या? तालु, त, तालु का ये शब्द इंपॉर्टेंट नहीं है, आप किस जगह को तालु कहते हैं ये जानना चाहिए आपको, तब इंपॉर्टेंट है। दंत माने दांत के निकट वाला, उससे ऊपर खुरदरी वाला तालु, उससे ऊपर चिकना वाला मूर्धा, ये मूर्धा। तो ये सारे आपको प्रयत्न करके देखना होगा खुद से भी।
तो हमारे जो स्वर वर्ण है तो उसमें से जो अ और आ है, इसका उच्चारण में कंठ को ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है, इसलिए इसको कहेंगे कंठ वर्ण, कंठ ध्वनि। अ आ को क्या कहेंगे? कंठ ध्वनि। अ आ, बोलिए अ आ, अ आ। जैसे ही आप अ आ बोलने के प्रयत्न कीजिएगा, प्रयास कीजिएगा, तो आपको कंठ को ज़्यादा धक्का देना पड़ेगा। अ आ अ आ, ई ई उ, सब में तो कंठ लग रहा है, लेकिन ई उ री र र जो जो भी है दूसरे स्वर वर्ण उसका उच्चारण अंग अ अ आ अ आ बोलिए। जैसे अ बोलिएगा उसमें कंठ का प्रेशर लग रहा है ना अधिक, उच्चारण करके देखिए तो लग रहा है, तो इसीलिए कंठ ध्वनि हो गया कौन? अ और आ। उसके बाद तालव्य ध्वनि, तालव्य माने कंठ से थोड़ा ऊपर, जैसे ई बोलिए, ई री ई बोलेंगे तो जिह्वा जो है हमारी जिह्वा, ये जिह्वा का अग्रभाग वो तालु को स्पर्श करता है। तालु माने जहां दांत है उसके ऊपर वाला खुरदरी भाग, दांत के ऊपर वाला खुरदरी भाग, ई पूरी तरह से अगर स्पर्श नहीं भी कर रहा है लेकिन वहां तक जा रहा है, थोड़ा सा स्पर्श कर रहा है, ई ई। तो जैसे ई बोलिएगा तो तालु को थोड़ा सा स्पर्श कर रहा है, तालु के पास जा रहा है जीवा, इसीलिए उसको कहेंगे तालव्य ध्वनि। क्या कहेंगे? तालव्य ध्वनि। तो ई ई ये दोनों कौन सा ध्वनि है? तालव्य ध्वनि। फिर मूर्धन्य ध्वनि, मूर्धन्य ध्वनि हो गया री। जैसे री बोलिएगा तो जिह्वा को ऊपर लाना पड़ेगा, र र री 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 को जिह्वा को एकदम चिकना जगह पर पूरे तरह से छुआना नहीं है आपको, क्योंकि ये स्वर वर्ण नहीं है ना, सॉरी ये व्यंजन वर्ण नहीं, व्यंजन वर्ण में जिह्वा पूरी तरह से छूता है, स्वर वर्ण में कभी भी जिह्वा पूरी तरह से छुएगा नहीं, लेकिन उस स्थान पर रहता है, इसलिए उसको उस स्थान से धरा जाता है। जैसे तालव्य, तालु को जिह्वा छुएगा नहीं, तालु के निकट रहेगा। ई ई बोलिए, जिह्वा तालु के वो खुरदरी जगह है उसको छूता नहीं है, उसके निकट नीचे बैठा हुआ रहता है, इसलिए उसको तालव्य वर्ण कहते हैं। जैसे ई ई बोल के देखिए। और मूर्धन्य वर्ण किसको कहेंगे? री को, सिर्फ री को, केवल री को ही मूर्धन्य वर्ण कहते हैं, क्योंकि री जो है मूर्धा से उच्चारित होती है। कहाँ से उच्चारित होती है? मूर्धा से, माने जिह्वा मूर्धा के निकट ऊपर, सबसे ऊपर को मूर्धा कहते हैं, सबसे ऊपर री री री। जैसे आप री बोलिएगा जीवा सबसे ऊपर उठ जाएगा, री री। अगर आप गलत उच्चारण करते तो नहीं होगा, तो री सही से उच्चारण करिए, जीवा को सबसे ऊपर उठाइए, चिकनी जगह के निकट, री री, तो इसको कहेंगे री। और उसके बाद ओष्ठ, ओष्ठ किसको, कौन से वर्ण को कहेंगे? ऊ और ऊ। आप ऊ बोलिए, आपका ठोट गोल गोल हो जाएगा, हाँ, होठों को करके गोल, सीटी बजा के बोल, ऑल is बोल, ऊ, होठों को करके गोल, आप बोलिए ऊ ऊ, तो दोनों होठ निकट आ रहे। इसमें भी दोनों होठ ठीक से छू नहीं रहा, क्योंकि स्वर वर्ण में स्वर ध्वनि जो है स्पर्श ध्वनि नहीं है। स्पर्श ध्वनि में जिह्वा अथवा होठ आपस में एक दूसरे के साथ स्पर्श करते हैं। स्पर्श ध्वनि व्यंजन के अंतर्गत आते हैं, जो हम लोग आगे पढ़ेंगे। तो आप कहेंगे पूरी तरह से ठोट तो नहीं छू रहा है, जैसे प में प फ ब भ म पूरी तरह से दोनों होंठ आपस में छू रहा है, लेकिन ऊ ऊ फिर भी यहाँ पर ठोट निकट आ रहे हैं, छूने की कोशिश तो कर रहा है ना, उसी को हम लोग कहेंगे ओष्ठ वर्ण। तो ऊ ऊ ओष्ठ वर्ण के, ओष्ठ ध्वनि के अंतर्गत आएंगे। तो ये हो गया ओष्ठ ध्वनि। और उसके बाद दंत ध्वनि, कोई भी स्वर वर्ण दंत ध्वनि के ध्वनि में नहीं आता है, कोई भी स्वर वर्ण दंत ध्वनि में नहीं आता है। तो और भी तो बचा ए आई ओ औ। तो जो ए आई है, ये आई ये कंठ और तालव्य दोनों से स्पर्श करता है, ये आई, इसलिए इसको कहा जाता है कंठ तालव्य। क्या कहते हैं? कंठ तालव्य, कंठ तालव्य। और कंठ तालव्य कहा जाता है ए आई को। कैसे? क्योंकि आप ध्यान दीजिए, ए आई हमारा ए ए जब कह रहे जिह्वा तालु के तालु के तालु को छूने की छूने के छूता तो नहीं है, तालु के सामने हो, होता है जिह्वा। ए माने अगर जीवा को बढ़ाया जाए तो वो तालु को छू लेगा। मैंने फिर से कह रहा हूँ कि स्वर बढ़ने में जीवा कभी भी छूता नहीं है अपने अंदर के अंगों को या फिर होठों को छूता नहीं, लेकिन छूने की कोशिश करता है या छूने के निकट रहता है। तो ए बोलिए, ए बोलिए, ए एक तो कंठ में जोर पड़ रहा है और दूसरा जो हमारा जीवा का अग्रभाग है वो तालु के निकट जा रहा है। तालु माने दांत के निक जो दांत का जो दांत का जो जड़ है उससे ऊपर वाला जो खुद खुरदरी भाग, देखिए जीवा वहीं उसी के आसपास, उसी के नीचे जीवा है। ए ए जीवा उसी के निकट है ना, ए ए ये प्रयत्न कीजिए आप, आपको खुद समझ में आ जाएगा, आप कभी भूलिएगा नहीं। इस तरह से पढ़िएगा तो भूलेगा भूलिएगा नहीं। ए आई, तो ये चूंकि कंठ को भी जोर पड़ा, ए जैसे अ में कंठ को जोर पड़ा था अ आ, और एक तो कंठ को जोर पड़ा, जीवा तालु के निकट है, तालु के नीचे, तालु के सामने, तालु के ऑपोजिट साइड में जीवा जीवा है हम लोग का, इसीलिए इसको कहेंगे कंठ तालव्य। और ओ औ, ओ औ को देखिए, ओ औ बोलिए, ओ औ, ठोट आ रहा है ना, होठ, हमारे होठ जो है बांग्ला ते, बांग्ला में कहा जाता है ठोट, ठोट, हिंदी में कहते हैं ओठ, बांग्ला में ठोट। सो हमारा जो ओठ है वो निकट आ रहा है ना, ओ औ, ओ औ निकट भी आ रहा है, उसके साथ साथ, उसके साथ साथ कंठ में भी जोर पड़ रहा है, निकट भी आ रहा है और कंठ में भी जोर पड़ रहा है, यानी कि तो कंठ और ओष्ठ दोनों मिलके इसका निर्माण हो रहा है, इसलिए इसको कहेंगे कंठोष्ठ। कंठोष्ठ्य, कंठोष्ठ्य, कंठो और ओष्ठ दोनों को जो छुए उसको कहते हैं कंठोष्ठ। तो दोनों को कौन छू रहा है? ओ और औ, माने कंठ में जोर कर रहा है, ओ औ, कंठों को जोर कर रहा है, उसके साथ साथ ओ औ, कंठों को भी जोर कर रहा है और ओंठ भी निकट आने की कोशिश कर रहा है। तो कंठ का भी यहाँ पर प्रभाव है और ओंठ का भी प्रभाव है, इसलिए इसको कहेंगे कंठोष्ठ, कंठो, कंठोष्ठ। क्या बोलेंगे? कंठोष्ठ, कंठोष्ठ, कंठोष्ठ। क्या इसको बोलेंगे? ओ और औ को। तो इसको आप स्क्रीनशॉट या अपने किताब कॉपी में लिख लीजिए। मैं तो कह रहा हूँ कि इतनी इतनी बारीकी से इसको समझिए कि ताकि आपको लिखना ही ना पड़े। जब आप लिख रहे हैं तो यानी कि भूलने के बारे में सोच रहे हैं कि भूल सकते हैं, तो इसलिए लिखिए मत, ध्यान से देखिए, दो तीन बार वीडियो को देख लीजिएगा तो फिर समझ में आ जाएगा, एक बार भूलिएगा नहीं। तो ये उच्चारण स्थान हम लोग पढ़ लिए, स्वर वर्ण पढ़ लिए, स्वर वर्ण के दो भेद मूल भेद पढ़ लिए, और भी विभिन्न प्रकार से स्वर वर्ण का भेद होता है, वो भी हम लोग अगर समय मिले तो पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोग व्यंजन वर्ण पढ़ लेंगे, व्यंजन वर्ण का भेद पढ़ लेंगे, उच्चारण स्थान पढ़ लेंगे। उसके बाद और भी बहुत सारे अलग-अलग माने आधार पर, विभिन्न आधार पर, अलग-अलग आधार पर स्वर वर्ण को, व्यंजन वर्ण को विभाजित किया जाता है। ये जो हमने विभाजित किया ये सिर्फ उच्चारण के स्थान पर विभाजित किया, उच्चारण के स्थान पर। और वो जो दीर्घ और ह्रस्व स्वर में विभाजित किया वो किस आधार पर विभाजित किया? मात्राओं के आधार पर। तो हमने मात्रा के आधार पर विभाजित देखा और उच्चारण के आधार पर विभाजित देखा, और भी तरह और भी विभिन्न आधार पर विभाजित किया जाता है। अच्छा, आज जितना पढ़े उससे अधिक और भी भेद है, और भी दूसरे आधार पर भेद किया जाता है वर्णों को, वो हम लोग पढ़ेंगे। उससे पहले कुछ हम लोग प्रश्न ले लेते हैं, वीडियो को शेष करेंगे उससे पहले इन चार प्रश्नों, तीन प्रश्न का है, इनका उत्तर आप लोग देने की कोशिश कीजिएगा। पहला प्रश्न है, ऐ के उच्चारण स्थान का नाम कौन सा है? ए तालव्य, बी दंतोष्ठ, सी कंठ तालव्य या डी कंठ्य। आप लोग आशा करता हूँ कि इसका उत्तर खुद से दे सकेंगे, तो कमेंट बॉक्स में मेरा आपका उत्तर जो है कमेंट करके बताइएगा। दो नंबर, अयोगवाह वर्ण कौन से हैं? ओ औ, ए आई, आ दीर्घई, अंग अ, इनमें से कौन सा अयोगवाह वर्ण है? और तीसरा प्रश्न है, ओ का उच्चारण स्थान बताइए। ओ, ओ का उच्चारण स्थान कौन सा होगा? कंठ होगा या कंठस्थ, कंठ तालव्य या दंत? अगर आपने वीडियो ध्यान से देखा है तो अवश्य ही आप इन तीनों प्रश्नों का उत्तर, और इस तरह के जितने भी प्रश्न आएंगे उच्चारण स्थान से और वर्ण भेद से स्वर वर्ण का, आशा करता हूँ कि आप आसानी से दे सकेंगे। तो आज इतना ही, आप सबसे विदा लेते हैं, अगले मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।